विकलांक अधेड यूवक की लास मिलने से पुरे नगर में फैली संसनी नैशाल का पहला दिन खत्म ही हुआ था और जहां सीस में दूसरे दिन ही विकलांक अधेड यूवक का सो मिलने की खबर से आसपास की जगों में संसनी फैल गई खबर मिलती ही सस्पी समेत बड़ी शंख्या में पुलिस बल मौके पर पहुच गए और घटना के काड़ों की जाज़ परताल सुरू कर दी है पुरे तक के सिनात रेलवे खोली में रहने वाले लचमन उर्फ पच्चास वर्ष की रूप में हुई है जिनका जासी नगरा होट के मैदान में आसुबा एक व्यक्ति की लास मिलने की खबर पुलिस को मिली प्रेमनगर थाना प्रभारी ततकाल मौके पर पहुचे और घटनास्तल का मुआयना किये मौके पर एक पैर से दिव्यांग लगभग पच्चास वर्षी व्यक्ति का सव पढ़ा हुआ था पास में ही उसकी साइकल और अनेश्यमान भी पड़ा हुआ था जाच में आधेर की सिर में चोट के निशान मिलने से लाठी से हमले करने के आसंका जताई जा रही है आज पास के लोगों ने बताया कि मुझी तक का नाम लच्मड है जो रेलवे खोली में रहता था घटना की जनकारी मिलते ही एस एस पी राज्येस सब एस बी मौके पर पहुचे और डाग स्कॉयर्ट टीम को बुला कर जाच करने के लिए निर्देश्टिये दिव्यां की हत्या किसने और किस कारण से सिकी है पुलिस इसका पता लगाने में जुटी हुई है कि अब लगते हैं आपके जटना हुई कैसे मालूम प्ला कुछ नहीं मैं सुवेद रहे थी तो एक इन्हीं के पड़ोस का मेरे भाई के पड़ोस का गया कुई बेट लड़का मुम्दिंटा कह रहे थी चोटा सा बच्चा के आपके भाई कुआ मारे पड़े तो फिर हम लो इस आटा देते मेरे 200 अपर गिर गए बजार में इस नहीं कुछ नहीं करते हैं वो तो अभी बिकलांगी समझो काई साइकल साइकल साइटी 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 तो तो क्या लग रहा आपको गया संगा क्या लग रही है सर्जी प्रेशनी मालूम मैं खुदी चल पाती में का बेटी आसे बेटा है बसुद सासव रहे में मेरे मा अब हो गयत और कोई नहीं रहा जैसी जनपद में जासी जनपद में जासी जनपद में ताना प्रेम मयर्षेतर अंतर गत एक यृट बड़ी मिलने का सूचना हो नहीं होते ही हमारा पलिस दवरा मोके पर पूंच गया गटनास्तल पे मैं और डीएज मोदे द्वारा भी निरिक्षिन कर लिया गया है गटनास्तल देखने के बाद और जो डेड़ बाड है उसको निरिक्षिन करने को यह पता चल रहा है कि जो हेड इंजूरी है उस जिसको लेके उनको मृति हुई है और यह सैक्ल से अपना बहन क गर रातरी लगबग नव बजे के बाद निकला था उसके घर नहीं पहुंचा है अभी प्रतंद्रिष्टिया हत्या मानते हुए तुरंत डेड़ बाड़ी को पोस्टमाटम के लिए बेजा गया है और मुकदमा पंजिक्रित कर इस घटना को जल्दी अनावरन किया जाएग अभी रातरी नौ बजे के बाद अपना गर से निकला है बहन का गर से उसके बाद की घटना है कितने बज़े अभी कुछ कहना मेरे लिए असंबब है बड़ी किसी आसमास लोगों देखा और बताया हूं जैसे मैंने बताया अभी जितने अभी प्रतंद्रिश्य जो पूश